Hi guys, I hope all of you are doing well. So आज के इस वीडियो में हम बहुत ही इम्पोर्टेंट एक टॉपिक को लेकर डिस्कस करने वाले हैं, वो है Assam University registration. And Assam University registration को मुद्दे नज़र रखते हुए कुछ चीज़ों के बारे में मैं बात करने वाला हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना। देखने के बाद वीडियो को एक बार अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना एंड चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर देना, ठीक है। तो जैसे कि आपको पता है कि आसाम यूनिवर्सिटी का रजिस्ट्रेशन चल रहा है, यानी जो भी एफिलिएटेड कॉलेजेस में आपने एडमिशन लिया उसके अंडर में आसाम यूनिवर्सिटी का जो रजिस्ट्रेशन है वो चल रहा है। एंड उसका डेट जो है फॉर गुरुचरण कॉलेज स्टूडेंट्स वो इंक्रीज़ कर दिया गया है up to twenty first August. Twenty first August तक उसका डेट जो है, twenty second August, twenty second August तक उसका डेट जो है उसको इंक्रीज़ कर दिया गया है, ठीक है। अभी आपने जिस, जिन लोगों ने, जिन स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी रजिस्टर कर लिया, आप लोगों को कॉलेज में जाकर क्या करना होगा कि उस रजिस्टर्ड जो फॉर्म है उस फॉर्म का प्रिंट आउट कॉपी निकल के उसको कुछ डॉक्यूमेंट्स के साथ अटैच करके उसको कॉलेज के काउंटर में जमा करना है, ठीक है। तो इसको, इसमें आपको ध्यान में रखना है कि आपका जो फर्स्ट सेमेस्टर का जो फ़ी कार्ड है वो रहना चाहिए, उसका xerox copy and self attested copy, यानी उस जो भी डॉक्यूमेंट्स आप दोगे साथ में उन सब के नीचे आपके खुद के सिग्नेचर रहना चाहिए, साइन रहना चाहिए या फिर आपका नाम लिखा होना चाहिए, ठीक है। तो आपका फर्स्ट सेमेस्टर का फ़ी कार्ड आपको रखना है साथ में। उसके बाद आपका H S L C and H S दोनों एग्ज़ाम के एडमिट कार्ड रखना चाहिए, ओरिजिनल कॉपी का जेरोक्स कॉपी, ठीक है। उसके बाद आपका H S L C and H S दोनों का मार्कशीट का जेरोक्स कॉपी। उसके बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है, यानी जो क्लास नाइन पे मिलता है एंड क्लास इलेवन पे मिलता है, उस रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट का जेरोक्स कॉपी एंड साथ ही साथ आपका क्लास टेन एंड ट्वेल्व का पास सर्टिफिकेट का भी जेरोक्स कॉपी आपके साथ होना चाहिए अलॉन्ग विथ the form जो आप निकालोगे प्रिंट आउट करके, ठीक है। उसके साथ जो स्टूडेंट्स आसाम गवर्नमेंट के आसाम एजुकेशन काउंसिल से नहीं है, आ, उनके लिए माइग्रेशन सर्टिफिकेट जो है उसका original copy and DigiLocker app से डाउनलोडेड हुआ, मतलब डाउनलोडेड करवाया हुआ कॉपी भी चाहिए होगा, ठीक है। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको साथ में रखना है। उसके साथ अगर आपका गैप है तो आपका जो गैप सर्टिफिकेट है वो भी आपको फिलअप करना है, जो कि आपको कॉलेज वेबसाइट में मिल जाएगा, आसाम यूनिवर्सिटी प्रोफॉर्मा में मिल जाएगा। उसको फिलअप करके आपको उसी के साथ, मतलब जितने भी डॉक्यूमेंट्स मैंने मेंशन किया उनके साथ उसको भी आपको सबमिट करना है इन द कॉलेज काउंटर. और एक चीज़ याद रखना कि आपको आ, मतलब एक भी इधर से अगर डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है तो उसके लिए पहले कॉलेज अथॉरिटी के साथ काउंटर में जाके बात करना है, वो लोग जो बताएंगे उसके बाद जाके आपको कुछ करना है, ठीक है। आप ऐसे ही मतलब यहाँ से अगर किसी भी डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है, कोई एक डॉक्यूमेंट, एंड अगर आप वो नहीं देते हो एंड उसके बिना अब अगर आपने किसी तरह से सबमिट कर दिया तो हो सकता है कि आपका रजिस्ट्रेशन जो है वो कैंसिल हो जाए, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है सभी स्टूडेंट के लिए, क्योंकि मैं मानता हूँ कि अगर रजिस्ट्रेशन नहीं होगा आपका तो आप स्टूडेंट नहीं बने हो आप तक। कंप्लीट जो आपका एडमिशन प्रोसेस है वो रजिस्ट्रेशन ख़त्म होने के बाद ख़त्म होता है, ठीक है। तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ श्योरली शेयर करना, क्योंकि सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वीडियो। एंड और एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि किसी का अगर फ़ी कार्ड अभी तक नहीं निकला है तो आप एक बार अगर मतलब निक, निकल नहीं रहा है, अगर दिखा रहा है कि मतलब आपको उसका डुप्लीकेट कॉपी चाहिए, तो आप एक बार ही कल जाके पहले अपना जो कॉलेज के काउंटर है उधर पे बात करना, उसके बाद आ, कुछ मतलब वो लोग बताएंगे जो भी वो करना, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना एंड वीडियो को एक बार अपने दोस्तों के साथ शेयर करके चैनल को प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कर देना। Thank you.